इस वीडियो में आप देखोगे Cambodia में खाने पीने की चीज़ों के नॉर्मल प्राइस, ट्रांसपोर्ट के तरीके, मेरा सस्ता हॉस्टल, Angkor Wat का सस्ता टूर कैसे बुक कराएं और Cambodia के बारे में बहुत सारी नॉलेज और इन्फॉर्मेशन। तो शुरू करते हैं video।
Hello guys and welcome to Apna Karwaan. तो गाइस आज है अपना पहला दिन Cambodia में और मैं हूँ अभी सियम रीप में। जब रात को पहुँचा हॉस्टल में तो मैं एक लोकल कम्बोडियन से मिला जिसने मेरे को ना एक ऐप के बारे में बताया। एक पास ऐप करके एक ऐप है, उस ऐप को आप डाउनलोड कर लो। जैसे हमारे यहाँ ऊबर या ओला वगैरह चलती है ना, तो यहाँ पे एक पास ऐप चलती है और वो जनरली चीपर होती है।
तो यार पास ऐप से आप ऑटो, टैक्सी और टुक टुक तीनों चीज़ें बुक करवा सकते हो।
सियम रीप में Bike rent करना फॉरेनर्स के लिए बैंड है, तो अगर आप ये सोच के आ रहे हो कि केवल Bike rent करके घूमूंगा तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक्सीडेंट वगैरह काफ़ी होते हैं। तो सियम रूट में जहाँ भी आपको घूमना है आपके पास दो या तीन ऑप्शन है। या तो आप पास ऐप डाउनलोड कर लो, वो चीपेस्ट तरीका है। दूसरा तरीका है कि आप हॉस्टल या होटल के कहीं भी बाहर निकलोगे तो आपको नॉर्मली टुक टुक खड़े दिख जाएंगे, तो आप टुक टुक बुक करवा सकते हो। तीसरा होता है जैसे ये ऑटो जा रहा है। एक चीज़ तो आप लोगों को बताना भूल ही गया कि यहाँ पे दो तरीके की करेंसी चलती है, एक तो यू एस डॉलर और इनका खमेर रियाल। यू एस डॉलर यहाँ पे इसलिए चलते हैं क्योंकि इनके जो खमेर रियाल है ना, उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा डिग्रेड हो चुकी है।
तो यार Cambodia में U S dollar nineteen ninety two से चल रहे हैं, जब यू एस की पीस कीपिंग फोर्सेस Cambodia आई थी। अब ये क्यों आई थी ये आने वाले एक एपिसोड में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम हिस्ट्री के बारे में जानेंगे। तो यार नॉर्मली जब किसी कंट्री में इन्फ्लेशन आता है ना, यानी उस कंट्री की जो करेंसी की वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा डिग्रेड होने लगती है, तो वो कंट्रीज़ यू एस डॉलर को एज ए करेंसी यूज़ करने लगते हैं, क्योंकि आपको पता है कि यू एस एक इकोनॉमिकल सुपर पावर है और यू एस डॉलर दुनिया की सबसे स्टेबल करेंसीज में से एक मानी जाती है।
आप ये समझो कि one I N R is equal to fifty eight K H R, मतलब खमेर रियाल्स, और एक यू एस डॉलर में आपको चार हज़ार खमेर रियाल्स मिलते हैं। तो इस चक्कर में यहाँ पे मेनली यू एस डॉलर्स use होते हैं, और अगर अमाउंट आपका एक डॉलर से कम का है तो खमेर रियाल में आप पे कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास सेंट पड़े हैं तो वो सेंट भी पे कर सकते हो।
इसके बावजूद Cambodia दुनिया की top ten fastest growing countries के अंदर आता है। पर दो हज़ार एक के आसपास Cambodia में बावन परसेंट से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा के नीचे थे और अब ये नंबर केवल तेरह परसेंट रह गया है।
मेरे को काफ़ी ज़्यादा इंडिया जैसा लग रहा है, मतलब जैसे इंडिया में अपनी टायर टू सिटी होती है ना कोई, उस टाइप का फील है यहाँ सियम रीप का। मेजर डिफरेंस क्या है कि हम लोग अपने लेफ्ट साइड पे ड्राइव करते हैं और ये अपने राइट साइड पे ड्राइव करते हैं। अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ यार, मेरे पास ना ये यू एस डॉलर है, हंड्रेड यू एस डॉलर्स, और ये यहाँ से कटा हुआ है। गलती क्या करी, जब मैंने करेंसी एक्सचेंज कराई ना, ये नोटिस नहीं कर पाया मैं। यहाँ पे कोई भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है इस नोट को। हॉस्टल के रिसेप्शन से पता किया, उन्होंने बोला कि बैंक में जाके आप चेंज करवा सकते हो, तो मैं अपने बैंक की साइड ही जा रहा हूँ। और ये है यहाँ का टुक टुक, जिसमें इन्होंने बाइक बांधी हुई है। बाइक के पीछे ये पूरा कैरियर बांधा हुआ है जिसमें लोग बैठते हैं। और जो यहाँ का खाना है ना, यहाँ का खाना अगर आप थाईलैंड से कंपेयर करोगे ना तो आपको मतलब बेटर लगेगा। तो हॉस्टल में मैंने कल रात खाना खाया। ये कोई थाई फूड है, इसमें केवल वेजिटेरियन है और करी है और राइस है। Hello, what's your name?
Ali, yeah. Are you recording?
Nice to meet you. हाँ, Yes.
You recording?
<laughs> तो ये मेरा फ्रेंड है, he is from England and his name is Louis and we are playing pool. Food is there. तो खाना और पूल दोनों एक साथ हो रहा है। यहाँ पे वेजिटेरियन ऑप्शन बहुत है, तो मतलब प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और बैंक पहुंच चुका हूँ, उन्हें नोट दिखाता हूँ, देखता हूँ कि कितने पैसे चार्ज करते हैं और क्या प्रॉब्लम आती है ये फटा हुआ नोट बदलने में। Want to I can I change this note with any fee or something like that?
Oh, we don't provide exchange service. You can exchange outside the bank.
Where where?
Where? In in front of here.
Okay
Yes, you see money exchange.
okay okay money exchange है, thank you thank you. तो यार अंदर तो उसने बदलने से मना कर दिया है, मनी एक्सचेंज पे जाके एक बार देखता हूँ। मैं आप लोगों को इसलिए अपनी गलतियाँ बताता रहता हूँ ताकि आप लोग ये गलतियाँ ना करो। तो करेंसी जब भी ले रहे हो ना तो बहुत ध्यान से चेक कर लो, नहीं तो नुकसान हो सकता है। देखता हूँ।
But it's lost some part.
तो ये मुझे वापस इंडिया में ही एक्सचेंज करवाना पड़ा। आप याद रखना कि कम्बोडियन रियाल वो फटे हुए चल जाएंगे, लेकिन यूएस डॉलर बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए। इसके बाद मैं अपने हॉस्टल की साइड जा रहा था Angkor Wat का टूर बुक करवाने के लिए। Angkor Wat twelfth century का एक हिंदू टेम्पल है और Cambodia का सबसे बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन भी है। आप इसकी इंपॉर्टेंस इस बात से समझ सकते हो कि Cambodia के फ्लैग में जो ये बीच में टेम्पल दिखाई दे रहा है, ये Angkor Wat को सिग्निफाई करता है। रेड कलर सिग्निफाई करता है Cambodia के लोगों को और ब्लू कलर सिग्निफाई करता है रॉयल्टी को। तो Cambodia एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, मतलब किंग तो है लेकिन उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में रह के ही काम करना पड़ता है।
Excuse me, how much for one day? Hello, what's your name? Um और यहाँ पे बाइसिकल रेंट की शॉप दिखी है, तो मैं यहाँ से एक बार पूछ के बताता हूँ कितना प्राइस है। How much for one day?
Uh, two dollar.
Two dollar for one day. Okay. And uh, do you rent motor bike also?
No, actually, no.
It's
About the motorbike, like the scooter here in Cambodia, the government are not allowed to rent to the tourists, but only electric bike.
oh for only electric bike. It's everywhere banned in uh, Cambodia or in Sierra on.
No, everywhere in Cambodia.
No, you cannot ride bike.
Yeah, which means that scooter are not allowed, but only electric bike. Yes, and the bike.
Electric bikes, okay. And these bikes, okay.
Mm.
Thanks a lot, man.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you.
<laughs> तो यार इसने भी हमें बताया, जैसे मैंने आपको सुबह बताया था ना कि यहाँ पे आप मोटर बाइक्स वगैरह बैन हो गई हैं, तो आप दो ही चीज़ें राइड कर सकते हो, या तो सिंपल जैसे ये साइकिल है, नहीं तो फिर आपको इलेक्ट्रिक मोटर बाइक लेनी पड़ेगी। Electric bike and
Electric bike.
Fourteen dollar per day. On one charge it goes for whole day, right?
Uh, small tour.
Small tour.
Yes.
Thank you. You guys live here?
Yes, I work for this hotel. I work for the company.
This hotel? This?
Yes. Travel alone.
Yes, yes. What's your name, brother?
I'm Mao.
Mao?
M O U.
No, yeah, I understand.
Mickey Mouse. <laughs>
Mickey Mouse. <laughs> तो भाई यहाँ चल रहा था तो यहाँ पे मेरे को ये लोकल कम्बोडियंस मिले हैं।
तो इन फ्रेंडली कम्बोडियन से मिलने के बाद मैं अपने हॉस्टल में पहुंचा और हॉस्टल में जाके फिर मैंने अपना Angkor Wat का टूर बुक करवाया।
Yeah, between like seven thirty to eight thirty.
Okay okay okay, I will get a guide in that.
Yeah, yeah.
ये मेरा हॉस्टल का रिसेप्शन है और मैंने यहाँ से uh, ये टूर बुक करवाया है। तो यहाँ पे अगर आप पीछे देख रहे हो ना, तो यहाँ पे शेयरिंग टूर भी है और नॉर्मल टूर भी है। अगर आप नॉर्मल टूर लोगे ना तो उसके साथ गाइड नहीं मिलेगा, और शेयरिंग टूर लोगे तो उसके साथ गाइड मिलेगा। लेकिन एक डाउन साइड ये है कि जो आप शेयरिंग टूर ले रहे हो उसमें गाइड तो मिल रहा है, लेकिन आपको केवल तीन मेन टेम्पल घुमाएगा। लेकिन अगर आपको ज़्यादा घूमना है तो आप वो ले सकते हो, नॉर्मल सा स्मॉल टूर है, और वो स्मॉल टूर आपको पड़ेगा कितने का? हाँ वही थर्टीन डॉलर प्राइस सेम है, लेकिन उसमें पांच आप टेम्पल घूम सकते हो, गाइड नहीं मिलेगा। तो ये आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हो। Thank you.
यार इस तेरह डॉलर में टेम्पल का टिकट इंक्लूडेड नहीं होता है। इसमें आपको एक गाइड मिलता है, एक शेयरिंग वैन मिलती है और एक पानी की बोतल मिलती है। सीएम रीप के अंदर लगभग पचास टेम्पल्स हैं जिनमें घूमने के लिए ना पास इशू होते हैं। एक दिन के पास का कॉस्ट होता है थर्टी सेवन डॉलर्स, तीन दिन के पास का कॉस्ट होता है सिक्सटी टू डॉलर्स और सेवन डे के पास का कॉस्ट होता है सेवेंटी टू डॉलर्स। और सारे पास सारे टेम्पल्स में घूमने के लिए वैलिड होते हैं।
मिक्स डॉम है, इस डॉम के अंदर मेरा बेड है, और इसके अगर आगे आते हैं ना तो यहाँ पे स्विमिंग पूल वगैरह दिया हुआ है, स्विमिंग पूल है, और ये रेस्टोरेंट है। रेस्टोरेंट के अंदर जाओगे तो सब कुछ है यहाँ पे, पूल टेबल वगैरह सब कुछ है। तो गाइज़ अब मैं बाहर निकल चुका हूँ दोबारा। मौसम बहुत ही सुहावना हो रखा है, बादल हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, हवा चल रही है और ठंडा सा मौसम हो रखा है, which is pretty amazing. मतलब Cambodia जैसी जगह पे जहाँ पे इतना ख़तरनाक मौसम होता है गर्मी में। तो अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ कुछ खाने के लिए। उससे पहले मैं आपको एक सुपरमार्केट ले आता हूँ जो कि मेरे हॉस्टल के पास में ही है। वहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा प्राइजेस का आइडिया देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे प्राइजेस हैं। ये देखो डेढ़ लीटर का पानी है और सिक्सटी सेंट्स का है। ये चीज़ है तीन डॉलर और फिफ्टी सेंट्स की। ये ब्रेड्स हैं, ये ब्रेड देखो, ये मल्टीग्रेन ब्रेड डेढ़ डॉलर और ये एक डॉलर और पच्चीस सेंट्स की, इसमें छः ब्रेड है। रेड बुल, रेड बुल मुझे लगता है काफ़ी सस्ती है यहाँ पे, केवल सिक्सटी सेंट्स की है।
और ये सब चीज़ें जब हॉस्टल से लेते हो ना आप तो ज़्यादा प्राइस में मिलता है। तो आपको जो भी ड्रिंक ख़रीदना है या जो भी खाना पीना, जैसे मान लो आपको योगर्ट लेना है या फिर कोल्ड ड्रिंक लेना है, तो सारा ना अपना इसी तरीके से किसी सुपर मार्केट में आसपास देख लो, क्योंकि जब भी आप अपने हॉस्टल में या आपके यहाँ कोई रेस्टोरेंट होगा ना तो वहाँ पे महंगा मिलेगा। मेरे को रेड ये यही रेड बुल मैंने अभी थोड़ी देर पहले पी थी, ये पड़ी थी मेरे को एक डॉलर की, और यहाँ पे केवल सिक्सटी सेंट्स की है, तो समझ लो ऑलमोस्ट दुगना प्राइस है। और ये बटर है तीन डॉलर पचास सेंट्स का, और ये करीब ढाई सौ ग्राम बटर है, तो काफ़ी रहेगा। तो मैंने केवल ये योगर्ट लिया है। How much? Forty cents. Okay, तो thank you. और देखो यार यहाँ पे लॉन्ड्री का जो स्टैंडर्ड प्राइस है ना, एक किलो एक डॉलर का, और उससे ऊपर जितना भी होता है ना फिर वो दस सेंट के हिसाब से पर क्लोथ के हिसाब से फिर वो चार्ज करते हैं। जैसे आप कपड़े कम लेके आए और गंदे हो जाते हैं तो आप यहाँ पे लॉन्ड्री में दे सकते हो।
तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम एक्सप्लोर करेंगे दुनिया के लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट में से एक Angkor Wat को, और एक ऐसा टेम्पल जहाँ पे टॉम रेडर की शूटिंग हुई थी इस फनी गाइड के साथ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करके बताइए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं किया, और बेल आइकन को बीट करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।